Hello friends, तो आज हर आए दिन Online frauds और साइबर अटैक्स के मामले सामने आ रहे हैं और इन सभी मामलों में जब जांच हुई तो उनमें एक बात पता चली कि जितने भी मामले सामने आ रहे हैं डे बाय डे, उनमें जो कह सकते हैं जो Fake email है उनका बहुत बड़ा हाथ है। यानी कि जो हैकर्स हैं वो आपको Fake email भेजते हैं, उस Fake email के जरिए आप एक Online fraud का शिकार होते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि आप कैसे पता लगा सकते हैं कि कोई email fake है या ओरिजिनल है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो से आपको ये पता चल जाएगा कि Fake email ki pahchan आप कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स अब सबसे पहले आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जो हैकर्स होते हैं वो बड़ी-बड़ी कंपनीज के जो नेम है उनका इस्तेमाल करते हैं, उन नेम से आपको email भेजते हैं। तो यहाँ पर आपके पास अगर कोई किसी बड़ी कंपनी जैसे अमेज़ॉन हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, हमारा पेटीएम हो गया, गूगल हो गया, इन सभी के नाम से अगर कोई मेल आता है तो आपको ज़्यादा excitement में आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो कंपनीज होती हैं वो डायरेक्टली आप किसी भी यूज़र को मेल नहीं करती हैं। यहाँ पर आपको जानने वाली बात यह है कि जितने भी मेल भेजे जाते हैं हैकर्स द्वारा, इनके अंदर कोई ना कोई लिंक दी गई होती है और अगर आप उस लिंक पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपका जो कह सकते हैं आपका निजी डेटा है, यानी कि आप जो पर्सनल डेटा है वो लीक हो सकता है, आपका बैंक अकाउंट अगर आपके mobile में लिंक्ड है वो खाली हो सकता है। तो ऐसे में जो भी लिंक्स अगर इनके अंदर आपको दिए जाते हैं उनको क्लिक करने से पहले आपको एक बार सोचना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो हैकर्स होते हैं बड़ी-बड़ी कह सकते हैं कंपनीज के नेम का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे बड़ी बात ये है, किसी भी यूआरएल पर क्लिक करने के सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वो जो आप यूआरएल पर क्लिक कर रहे हैं, किसी भी लिंक पर क्लिक कर रहे हैं, वो ओरिजिनल है या fake है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो दूसरा पॉइंट है वो यही है कि आपको जब भी किसी भी लिंक पर क्लिक करना है तो उसका जो यूआरएल है उसको चेक कर लेना है। अब यहाँ पर चेक कैसे करना है कि जो हमारे फेक यूआरएल होते हैं और ओरिजिनल यूआरएल होते हैं उनके अंदर डिफरेंस क्या होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो सबसे बड़ा डिफरेंस होता है वो जो स्टार्टिंग के दो या तीन वर्ड्स होते हैं एच टी टी पी एस। अगर आपका जो लिंक है उसका U R L H T T P S है तो वो सही है, उसमें कोई फ्रॉड नहीं होगा। लेकिन अगर उसका यू आर एल इससे अलग है तो वो एक फेक यू आर एल हो सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो अगली बात है जिसका आपको ध्यान रखना है वो ये है कि किसी भी email के अंदर कोई attachment अगर आपको दिया है तो उस पर आपको क्लिक नहीं करना है, और क्लिक जब तक नहीं करना है जब तक आपको ये पता ना चल जाए कि वो जो email है वो सही है या कोई Fake email है। अगर वो Fake email है तो उस पर आपको क्लिक बिल्कुल नहीं करना है और सही email है तो आप उस पर क्लिक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो बातें थी, दो तीन बातें जिनका आपको ख्याल रखना होता है, और अगर आप इनका ख्याल रखते हैं तो आप एक email fraud से आसानी से बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा आज की इस वीडियो से आपको ये समझ में आ गया होगा कैसे आप एक Fake email ki pahchan कर सकते हैं, कैसे आप इससे बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही जब बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोज़ हैं आप उनको मिस ना करें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।